एक छोटे से गाव में एक बुद्धिमान और नेक बच्चा रहता था. उसका नाम राजू था. राजू के पास एक प्यारी चिडिया थी, जिसका नाम चिंटू था. चिंटू बहुत ही जादूई चिडिया थी. वह हर किसी की मदद करती थी और हमेशा खुशियाँ लेकर आ नहीं था. राजू ने चिंटू से मदद मांगी. चिंटू ने राजू को एक जादूई पंक दिया और कहा, इस पंक को जिधर भी दिखाओगे, वहां तुम्हें खाना मिलेगा. परंतु ध्यान रखो, यह पंक सिर्फ विपत्ती के समय में ही काम करेगा. राजू ने पंक बिखने को मिलता है कि हमें दुसरों की मदद करना चाहिए और हमेशा नेक काम करने का प्रयास करना चाहिए. जैसे राजू ने चिंटू की मदद से अपने गाओं के लोगों की मदद की, हमें भी अपने समाझ में अच्छाई और सहायता करनी चाहिए.